नमस्कार मेरे प्यारे भक्तों, आज हम आपको Vashikaran का ढैया का मंत्र दिखाने जा रहे हैं और इस मंत्र के भी बारे में बताएंगे ताकि आप अपने प्यार को अपने वश में तुरंत कर सकें, ताकि आप अपने प्यार के लिए इस मंत्र को पढ़ें और पढ़ते ही आपका प्यार आपके वश में हो जाए। इस मंत्र का जैसे ही आप जाप शुरू करेंगे, आपका प्रेमी जहाँ भी कहीं होगा हिल जाएगा, उसके अंदर कंपन सी आ जाएगी और रोना से लगेगा। किसी के भी लिए इस मंत्र को अगर आप पढ़ेंगे तो इसका असर उसी वक्त से नज़र आएगा जिसके लिए इसको पढ़ रहे हैं वो रोने लगता है, उसका दिमाग पूरी तरीके से आपकी तरफ खींचने लगता है, फिरने लगता है। चलिए दोस्तों, हम इस मंत्र के बारे में पूरी जानकारी आपको देते हुए ये बता दें कि आप देख रहे हैं, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। हमारे चैनल का नाम है Gharelu Tantra Vidya. पहली मर्तबे अगर आपने हमारे चैनल को देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन के घंटे को ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारा सबसे पहले वीडियो आप देख सकें। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा। दोस्तों, ढैया का मंत्र क्या होता है अब हम आपको बताते हैं। ढैया का मंत्र वो है जो किसी के लिए अगर पढ़ दिया जाए तो वो व्यक्ति तुरंत आपके वश में होने लगता है, उसमें एक हरकत सी होने लगती है। तो देखिए, वो यह मंत्र है, इस मंत्र को आप पढ़ेंगे। मेरे प्यारे भक्तों, कितना पढ़ेंगे हम सब आपको यहाँ पर बताएंगे और कैसे पढ़ेंगे ये भी हम आपको बताएंगे। ध्यान रखिएगा, जहाँ पर अमुक शब्द आ रहा है, जहाँ पर अमुक शब्द आ रहा है वहाँ पर उस स्त्री का, उस लड़की औरत का या उस पुरुष का आप नाम लेंगे, उसी जगह पर नाम लेंगे और इस मंत्र को आपको लगातार पढ़ना है। अगर चाहें तो दिन में दो से तीन पार्ट भी कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कितना आपको पढ़ना है। मेरे प्यारे भक्तों, इसको सिर्फ आप छप्पन बार ही पढ़ें, इससे ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है। प्रतिदिन आप एक से दो पार्ट, तीन पार्ट इसका कर दें और ये पढ़ते ही तुरंत असर दिखाएगा। जिसके लिए भी पढ़ेंगे तुरंत कॉल आ जाएगा, जिसके लिए भी पढ़ेंगे तुरंत आपसे वो अच्छे से बात करने लगेगा। कितना भी लड़ाई झगड़ा हो गया होगा आपका, लेकिन वो तुरंत भूल जाएगा और आपसे वो बहुत ही दिल से बात करना शुरू कर देगा, कदमों में आने लगेगा। अगर आप इसको लगातार छप्पन दिन लगातार अगर आप इसको पढ़ लेंगे, ये छप्पन बार भी पढ़ा जाएगा और छप्पन दिन भी पढ़ा जाएगा। ढैया का ये Vashikaran का बहुत ही शक्तिशाली एक Vashikaran का मैंने आपको मंत्र बताया है। इसमें आपको थोड़ा सा मीठा अपने पास में रखना होगा। जब आप छप्पन बार पूरा पढ़ चुके हैं फिर आप मीठा ज़रूर खाएं। दोस्तों, हर बार हर बार जब जब आप इस मंत्र को जाप करें, छप्पन बार पूरा हो जाए तो उसके लिए प्रार्थना करके कुछ मीठा ज़रूर खा लीजिएगा। बस आपको इतना ही करना है। कोई भी शादीशुदा औरत हो, कोई भी स्त्री हो, कोई भी पुरुष हो, अगर आप चाहें कि वो आपके वश में हो जाए और आपका काम बन सके तो आप अपना काम निकालने के लिए उसको अपने वश में करना चाहें तो कर सकते हैं। बहुत आसान है, पति पत्नी को वश में कर सकते हैं। ये Vashikaran का बहुत ही तेज़ काम करने वाला एक मंत्र है। अमुक शब्द जहाँ पर आ रहा है वहाँ पर आपको उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए आप इस मंत्र को पढ़ेंगे। आज से ही पढ़ना शुरू करिए, अभी से ही इसका रिजल्ट देखिए। मेरे प्यारे भक्तों, सच्ची मोहब्बत अगर आपके दिल में उसके लिए है तो इस मंत्र के पढ़ देने से वो आपके तुरंत वश में हो जाएगा। किसी के ऊपर इस मंत्र का गलत इस्तेमाल मत कीजिएगा।